कि असलावलेकुम्स टूडेंट्स इस लेक्शर में हम ऑटम 2015 का क्वेशन में 9 डिसकस करेंगे के पास पेपर्स का और अगर हम क्वेशन करते हैं तो क्वेशन कहता है इन में 2015 दी बोर्ड डिरेटर्स अफ साहिल इंट एसल है अब डिसाइड़ तो क्लोज वन ओफ एसल्स ऑपरेटिंग सेगमेंट अदे एंड अफ नेक्स्टियर के अग्ले साल हम अपना एक सेगमेंट बंद कर देंगे और उस सेगमेंट में उस साल पचास जाद यूनिट बनेंगे और उसकी इंफॉर्मिशन दी यह रूमर्स ऑफ द क्लोजर प्रॉम्टेड मेजॉरिटी ऑफ दे सेगमेंट इसके लेबर तू लीव दा कंपनी कॉंसर के लिए मैनेजमेंट इस कंसरेंग डी फॉलॉइंग ऑल्टेनेटिव तुको बिदी इशू लेकिन हुआ कुछ इससारा से के रूमर्स की वज़ा से हुआ यह के जो सेगमेंट बन कर दे एंड रेंट दा फेक्री इसपेस फ़र वन यर एक रेंट और रूपी शुन फट्र डर बन यानि के काम्पनी जो है वो सेग्मेंट जो है फॉरन से बंद कर दे और जो फैक्ट्री है वह जहरे एक साल के लिए जो खाली होगी उसको वह रेंट पर दे दे नमबर टू इंप्लॉई कॉंट्रेक्ट लेबर विच विछ बी अबल तो प्रिड्यूस अ मैक्समाब फॉर्टी थाउजन यूनिट्स इन दे यर दा कॉलिटी अव दो प्रोड़क्ट इस हावएवर एक्सपेक्टेड दूस देमेंज दूसरा कंपनी यह सुछ रही है कि हम क सेल्स मैनेजर एस्टिमेट्स देरे सेल्स वॉल्यूम ऑफ थर्टी थाउजन यूनिट्स कुल भी अचीव्ट अगर आपने चाले सजार चीज़े बेचनी है तो सेलिंग प्राइस हो है उसको नवे पर लेकर आना पड़ेगा 25,000 केजीज और माटीरियल इसने स्टॉग इन मार्केट अट प्राइस और रुपीज नाइटीन पर केजी अफ्टर इंकरिंग अ कॉस्ट रुपीज तू पर केजी अब तू 15,000 यूनिट केजीज कैन वी यूज़े इन अनाधर सेग्मेंट ऑफ दा कम्पनी इन प्राइस और माटीरियल विच कॉस्ट रुपीज एटीन कम्पनी के पास 25,000 केलो ग्रैम का माटीरियल अवेलेबर है अगर कम्पनी चाहे तो वो मार्केट की जो प्राइस है 19 रुपे की उस पे बेच सकती है दो रुपे का खर्चा करकर 15,000 के इसे हैं जो कम्पनी के किसी और सेग्मेंट में इस्तेमाल हो सकते हैं जहां पर कोई औ और मैटीरियल अठारा पर केजी के हिसाब से इस्तेमाल हो रहा है वेज़ेश ओंटे लेबर वोल बी रुपीस 24 पर यूनेट असल वोल और सो भी रिक्वाइट इस्पेंट फॉर्टी थाहुजान ओंडर ट्रेनिंग ऑदी कॉंट्रेक्ट लेबर की ट्रेनिंग के लिए 40, अजार रुपे का खर्चा होगा और फिर हर यूरेट वो जहुंबेस रुपे में बाना देंगे दू तो यूटिलाइज़ेशन अव कॉंट्रेक्ट लेबर वेरीबल प्रॉडक्शन ओवरेट पर यूनेट अर एक्सपेक्टेट तो इंग्रीज बाइटी परसेंट जो वे अर यूस फोर प्रॉडक्शन इन अर्श यह वाल्यू वोल्ड रुपीज वाइट वाइट अव प्रॉडक्शन और अधर कॉस्ट इंग्रेट इंफिक्स ओवरेट रेप्रेजंट अपॉट्टेट में अजनल ओवरेट और एट्ट पर्टी परसेंट अव दिएड़ेट अ एसमें से क्या करें कि अधे शायल एमेटेड मेटिर पस दीनोइचन्स साहे लिमिट एक बास तीन ओप्शन गयर यह और यह तो 50,000 की हैशाब से बना वाया लेकिन अब साहे लिमेटीट के पस फीन रॉप एक आप्शन यह다면 के वह क्लोस कर दो कर दें दूसरा ऑप्शन यह यूनिट्स जो है बना कर बेचे जा सकते हैं लेकिन उसके लिए फिर अलग-अलग बाते लिख़ी भी थी किसा घुम के साथ से बंगे और टीस जार यूनिट्स होंगे तो पते कैसा त्योंगे में यह बाते अलग-अलग लिखिग्री लीड कि गए options को opt करते हैं खिर नगर जो बताये गए हमें हमारे पास options है उनको हम आपकरते हैं तो हमारे पास क्या inflow वोंगे और क्या outlook होंगे यह आखर हमें जो है वो मालूम करना है तो जबर इसको हम discuss करना start करते हैं एक option क्या है एक option यह है कि कमनी जो वो इमिजेटी प्लान को क्लोस कर दें, दूसरा ऑप्षेन यह है कि कम्पनी जो है वो 30,000 यूनिट्स बेचे और तीसरा ऑप्षेन यह है कि कम्पनी जो है वो 40,000 यूनिट्स बेचे, अब फॉर्मेटिक खास ख्याल मैं नहीं रखूँगा, मेरा मेन फोकस होगा कि इस सवाल को मैं जितना जल्ली हो सके कम से कम टाइम में सॉल्फ करो ताके आप लोगों के पास यह क्वेश्चन सॉल्फ होकर आजाए लेकर अगर कमपनी जो है वह फॉरण से ही operations को close कर देती है तो उसका कोई sales revenue नहीं होगा क्योंकि वह कोई unit बनाकर बेच नहीं रही होगी लेकिन अगर कमपनी यह फैसला करती है कि हम 30,000 यूनिट्स बनाकर बेचेंगे तो यह 30,000 यूनिट्स है वह कमपनी 100 रुपे के यूनिट्स बनाएगी यानि के एक यूनिट्स जो है वह 100 रुपे का बागा कर बेच सकती है तो यह जो 30,000 यूनिट्स हो गए यह 100 रुपे के साब से 3,000 के बिक जाएंगे और अगर मैं बात करता हूँ 40,000 यूनिट्स की तो 40,000 यूनिट्स बेचने के लिए सवाल में यह मेंशन था कि फिर कमपनी को जो है वह अपनी सेलिंग प्राइस नवे पर करनी पड़ेगी 10 रुपे से रिड्यूस करनी पड़ेगी और अगर 10 रुपे से रिड्यूस करनी पड़ेगी तो वह 3.6 मिलियन हो जाती है यानि के काम हो जाती है ञाँ अगर क्लोजर होगा तो क्लोजर की केस में क्या होगा क्लोजर के केस में कोई सेल्स रिवेणियू नहीं होगा क्योंकि खिर एक ही करकर और आगए पॉइंट बुलेट नमबर वन को अकाउंट फर किया बुलेट नमबर टू पर आते हैं अच्छा बुलेट नमबर टू से पहले ऊपर जो वैलियू इसको भी देख लेता है इसको लिखाव है इसको बंद कर देती है तो कमपनी इस जगा को रेंट पर दे सकेगी और कम नी साल के लिए वह चालेस हजार के रेंट पर दे सकती है और अगर एक साल के लिए चालेस हजार के रेंट पर दे देगी तो फिर उसको चालेस हजार इंटु बारह पूरे साल का चालागशी हजार का रेंट मिलेगा यह रेंट जाहर है कि इस और इस आप्शन में नहीं मिलेग क्योंकि यहां पर तो मैं फैक्टरी इस्तिमाल करकर अपनी प्रोडक्शन कर रहा हूंगा हाँ यह रेंड मिलेगा आपको रेंटल इंकम मिलेगी जब आप फैक्टरी को आज ही क्लोस कर देते अगर आप फैक्टरी को क्लोस कर दोगे तो आप उसको 40,000 रुपए के किराए पर के सवालमें लिखा हैं कि पाचासएजार किलो रॉमटीरियल जो है वह इस्तेमाल होगा और यह 50,000 युनिट पर इस्तेमाल होगा ऐसा था जिसका मतब एक यूनिट पर एक किलो इस्तेमाल होता है अप मैं करते हैं डिफरन्ट आप्शन में लिखा वह है 25,000 किलो ग्रम माट माटिरियल जो है वो स्टॉक में मौझूद है एनी मौटिटी ऑफ दा माटिरियल में भी सोल्ड इना मार्केट एड़ प्राइज और रुपीज नाइंटीन पर केजी आफ्टर इंकरिंग और कॉस्ट और रुपीज टू पर केजी और आप बाजार में जाकर इसको बेच सकते और निस रुपे में दो रुपे का खर्चा करने के बाद अब तू फिफ्टीन आउजन केजी के इन अनधर सेग्मेंट ऑफ दा कम्पनी इन प्लेस ऑफ माटिरियल विच करेंट्ली कॉस्ट रुपीज एटीन पर केजी और इसमें से पन्रह हजार केलो ग्रैम्स का माटिरि रुपे का प्लोउस कर दूंगा अगर में अपने और शक्रूस कर दूंगा तो यह पैसे रिसीफ हो रहा हैं जो कहीं से मिल रहा है वो में असल करना चाहूंगा तो जब मैं अपने इस operations को बंद कर डूंगा तो इसमें से 15,000 kg का material ऐसा होगा जो मैं 18 रुपे के हिसाब से 15,000 kg का material ऐसा होगा जो मैं 18 रुपे के हिसाब से इसका benefit कहीं और से ले सकता हूं कहां से सवाल में लिखा वह है कि आप इसको कहीं और इस्तेमाल कर सकते हो और कहीं और इस्तेमाल करोगे तो 18 रुपे के हिसाब से वो आपको benefit दे रहा होगा इसके इलावा अभी भी 10,000 kg पढ़ावा होगा अभी भी जो 10,000 kg आपके पास पढ़ावा होगा वो 10,000 kg आप 19 रुपे के हिसाब से बाजार में बेच सकते हो वो आप 19 रुपे के हिसाब से बाजार में बेच सकते हो लेकिन बाजार में बेचने के लिए आपको दो रुपे फी किलो पर खड़शा करना होगा तो जब में 10000 किलो बेचुंगा और बाजार में 19 रुपए के हिसाब से बेचुँगा और 2 रुपए किलो के हिसाब से खड़शा करूंगा तो 170 रुपए यह जो रॉ माटीरियल है वो मुझे करकर देगा अच्छे सर इन केसे में किया कहीं और बेहिंगा नहीं कहीं और इस्ते सिमाल करना नहीं होगा बलके मुझे पांच हजार केलो और खरीदना पड़ेगा और पैसे पे करने पड़ेंगे क्यों और फॉ Examples कि बादे कुई कि मुझे अगर तीस किलो और कहीं से खरीबना पड़ेगा और वह पांच अजा किलो और निस रुपे के साब से आएगा तो 95,000 मेरे पास से जा रहे होंगे आखरी ऑप्शन में जिस केस में मुझे 40,000 यूनिट बनाने उस केस में मुझे जो है वह 15,000 किलो रॉम माटीरियल एक्ट्रा चाहिए जो है वह पिछला वाला इस्तेमाल कर लिया और 25,000 किलो के बाद जो है वह 15,000 किलो जो है मुझे मजीद परचेस करना पड़ेगा और एक केलो जो है वह 15,000 मल्टिप्लाइट बाई 15,000 मल्टिप्लाइट बाई 19 रुपे मार्केट से आएगा तो 285,000 रुपीस का यह भी एक करना पड़ेगा और उसके लिए आपका कैश आउट फ्लो हो रहा होगा फिर बुलिट नमर थ्री पर आते हैं वेज़स ऑफ कॉंट्रेट लेबर वुल बी रुपीस 24 पर यूनिट एसल वुल आलसो भी रेक्वाइट तो इस्पैंड रुपीस 40,000 अन दे ट्रेनिंग ऑफ कॉंट्रेक्ट लेबर तो चराब अगर मैं ऑपरेशन्स आज बंद कर दूँगा अगर मैं लेबर की कॉस की बात करता हूँ अगर मैं ऑपरेशन्स आज बंद कर दूँगा तो तो लेबर की कॉस जीर होगी तो तो लेबर की कोई कॉस ही नहीं होगी लेबर के लिए मुझे 30,000 यूनिट्स बनाता हूँ अगर मैं 30,000 यूनिट्स बनाता हूँ तो फिर मुझे लेबर को पेमेंट करनी होगी और वो पेमेंट होगी 24 रुपे के हिसाब से 24 रुपे के हिसाब से 30,000 यूनिट्स की प्लस इनकी अपनी जो है वो ट्रेनिंग हो रही होगी और ट्रेनिंग 40 24000 रोपे के हिसाब से ऑगी तो 700 इन 60 ऐंड की कॉस्ट न aí करऊ एगी ठीक है consider 7007 30000 रोपी की कॉस्ट न in car work gep Ethiinen के चालिस जार रूपए ट्रेynिंग के अलावा 24 रूपे के हिसाब से 30000 युनिट्स का जो हमाउन बनता है वह rotor मैं अगर और मैं नहें वह कोई कोई कास्ट नहीं होगी जेकर अगर मैंने तीस ख़ार यह चालीस खासर यूने रूपी यह मेरा आउटफलो होगा अगर को कंटीन्य करता हूं मेरे पास किसी किसम की कोई कौस्ट नहीं आ रही होगी तो यह बुलेट नमर फूर पर चलते हैं द्यू तो यूटिलाइजेशन ऑफ कॉंट्रेक्ट लेबर वेरीबल प्रोडुक्शन ओवरेट्स पर यूनिट और एक्सपेक्टेट टू इंक्रीस बाइट्टी परसंट वेरीबल प्रोडुक्शन ओवरेट्स पर यूनिट्स फौर पचास अजार यूनिट्स पांच लाग रुपए के वेरीबल प्रोडुक्शन ओवरेट्स सिर्फ पचास लाख यूनिट्स यानि के एक यूनिट पर दस रुपए के लग रहे थे अब वो कहता है कि यह बीस परसंट से बढ़ जाएंगे और अगर बीस भी इनका नहीं हो रहे हैं लेकिन अगर आप 30,000 यूनिट्स बनाते हो तो 30,000 इंटू 12 के हिसाब से 360,000 रुपीज के वेरीबल प्रोडुक्शन ओवरेट्स का खचा हो रहा होगा करेक्ट उनकी प्रोडुक्शन करने के लिए और अगर आप 40,000 यूनिट्स बनाओगे तो 12 165 रुपे के हिसाब से 40,000 यूनिट्स का चालक उसी guitar का खचा हो रहा होगा वेरीबल प्रोडुक्शन ओवरेट जिरोज्थ का अगलिए पॉइंट पर आते हैं अगले पंट मैं है फिक्स प्रोडुक्शन ओवरेट्स क्या-क्यिन चाहां चाहां फिक्स प्रोडुक्शन used in the segment amounting to 170,000 इसमें एक लाग सतर अजार रपे की depreciation से आमेल है depreciation जो है वो मेरा cash flow नहीं होता है इस मशीन ओरिजनली कॉस्ट रुपीज वन पॉइंट सेवन मिलियन जितने की यह खरीदी थी वो इनकी historical कॉस्ट है and could currently be sold for और रुपीज 830,000 और इन मशीन को मैं currently 830,000 में बेच सकता हूँ इसका मतलब यह हो गया कि मशीन के हवाले से अगर मैं बात करूँ न और आज ही operations बंद कर दू तो 830,000 का cash inflow आएगा मशीन बेच कर पैसे आ रहे होंगे अच्छा बच्चों यह याद रहे कि यह depreciation नहीं है यह पांच की depreciation नहीं होती है मगर इसने का है कि जो sales value है न मशीन की याने कि जब इसको आज बेचने जाओगे तो 830,000 रुपे मिलेंगे जब आप बाद में बेचने जाओगे तो जितने यूनेट्स बनाओगे हर यूनेट की वज़ा से मशीन इस्तेमाल होगी और मशीन की जब मशीन को बेचने जाओगे तो उसकी जो sales proceed है वो 5 रुपे पर यूनेट्स से कम हो जाएगी sales proceed के कम होने की बात करता है डेप्रिसियेशन नहीं है sales proceed कम हो रही होगी ऐसा इसने लिखा तो अगर अभी यह चीज आट लग तीस हजार की है जब आप तीस हजार यूनेट्स बनाकर इसको बेचोगे तो यह आपको 6-80000 लेगी आट लग तीस हजार में से 3-50000 इंटु 5-60000 मेंकर दो बैचते हैं 6-80000 का कैश इनफ्लो होगा और अगर आप 40-000 यूनेट्स बनाकर इसको बेचोगे तो एलिएर्टेनटेटять धर्टी थाउजंड माइनस चालेस इसार इंटू पांच माइनस से ङांग है कि यह कुछ भी आतिये का बनाओ और रिए meters क διαवेसे यह चिर्टेजिक्क्रश्ट यह कह रहा है कि इसकी रिएलाइसे बेंड वेल्ई यो कैश प्रोसीड सेल्स प्रोसीड जो है वह पांच रुपे पर यूनिट से कम हो जाएगी जितने यूनिट ज्यादा बनाओगे डेप्रीशियेशन में हम अकाउंट फॉर नहीं कर रहे हैं अच्छा ओल अधर कॉस्ट इंक्स प्रोडक्शन ओवरेट्स रिप्रेसेंट्स अप सब्सक्राइब करने से यह कम नहीं वे होंगे अब जब आप अपने सवाल करोगे तो सवाल करते वक्त अगर आप अपनी में में वर्किंग में यह वैल्यू नहीं दिखाते हो तो कहीं न गहीं यह सबूद्टahn करूं चलाओं कुछ भी करूं यह नहीं वी तो आप कही नहीं स्पैसिफाइज ज़रूर करना फिर पॉइंट नमबर सिक्स पॉर्टी परसंट ऑफ एड्मिनिस्ट्रेशन इन सेलिंग ओवरेड़्ट वेरियेबिल वेरिजर रिमेनिंग अमाउंट रिप्रेसंट अपॉर्षेंट मेंड ऑफ जनल ओवरेड़्ट अगें तो यहें यह जो मैंने तीन लाग कैल्किलेट किया है जो कि विक्स्ट है यह मेरे पास अपॉर्षेंट से आया है और तो मुझे कहीं अपने answer में में करना होगा कि यह मेरे decision के लिए irrelevant है नकर हो होगा कुछ भी हो जाए यह इन करो रहा होगा यह आप सवाल में जरूर मेंशन करोगे ताके आप एक्जामेनर को शुकर हो कि आपको यह बात मालूम है कि यह मेरे लिए इर्रेलेवेंट है जब कि यह जो दो चार रुपए मल्टिपलाइट बाइ 30,000 यूनिट्स होगी ठीक है रहिए आप कॉस्ट इंकर कर रहे होगे एक लाग 20,000 रुपए की ऐसा है और आखरी जो आपका केस है उसमें आप कॉस्ट इंकर कर रहे होगे चार इंटू 40,000 की यहारे कि इसका मतलब यह होगे कि अगर आज मैं ऑपरेशन्स बंद कर देता हूं अगर मैं आज ऑपरेशन्स बंद कर देता हूं मुझे रियलाइजेशन जो आई है वो भी शामिल है इसमें जो एक साल में आप 30,000 यूनिट का बिजनस करोगे उससे जो कैश फ्लो जनरेट होकर आएगा वो भी शामिल है और यह चार टू-30500 का नेट कैश इंट जनरेट तब होगा जब आप 40,000 यूनिट एक साल ऑपरेशन करकर बेच कर अपने बिजनस को बंद करोगे तो ठीक है तो इस हसाब से मेरे डिसेशन 30,000 यूनिट होना चाहिए मैंने बहुत सारी चीज़ें समराइज करकर यह वर्किंग करी है ठीक है मैंने समराइज करकर यह वर्किंग करी है लेकिन आप जब आई केप का आंसर सॉल्फ करो और आपका अंसर यह होगा कि एक साल का ऑप्रेशन करकर 30,000 यूनिट बना कर और फिर हमें जो है वो अपने ऑप्रेशन को बंद करना चाहिए क्योंकि एक साल चला कर अगर हम ऑप्रेशन को बंद करते हैं तो हमें 2345000 का आमाउंट मिलता है उमीने कि यह बात क्लियर होगी अगर आप लोगों में से किसी की कोई भी क्वेरी हो तो आप मुझे वाटसेप मेरे नंबर पर कर सकते हो जिस पर मैं आपकी क्वेरी को एड्रस कर दूंगा बहुत शुक्रिया थेंक यू अलाहाफिस